हेलो बच्चों, कैसे हो आप सब? सो क्लास सिक्स के बच्चों, साइंस की क्लास में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो बच्चों, जैसा कि आपको पता है, हम लोग नेशनल साइंस ओलंपियाड की स्पेशल सीरीज़ कर रहे हैं। दो लेक्चर अपने हो चुके हैं और आज हम इसका तीसरा लेक्चर शुरू करने जा रहे हैं। तो शुरू करते हैं बच्चों। ओके, तो आज हम कवर करेंगे चेंजेस अराउंड अस। ओके, तो हम लोगों ने चेंजेस अराउंड अस का टॉपिक भी पढ़ रखा है। हमको पता है physical changes, chemical changes, periodic changes, non periodic changes, reversible changes, irreversible changes, ऐसे बहुत सारे हम लोगों ने प्रोसेसेस चेंजेस पढ़े हैं। तो उनके बेसिस पे हम लोग कुछ आज क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करेंगे हमारे एनएसओ के लिए। ऑल राइट, चलो तो हमें पता है जो हमारा एग्ज़ाम है national science olympiad science level का कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम है क्लास फर्स्ट से क्लास ट्वेल्थ के बच्चों के लिए, जिसे साइंस ओलंपियाड फाउंडेशन कंडक्ट करता है। और एम इसका क्या है? To to identify future scientist, information technology level पे इम्प्रूव करने का है। फिर अलग अलग लेवल्स में इसके एग्ज़ाम होते हैं, तीन सेट में पेपर डिवाइडेड होता है, ए बी एंड सी, जो कि यहाँ पे डेट्स आपको दिख रही होंगी, है ना। तो टोटल सिक्सटी मार्क्स का पेपर होता है, जिसमें से थर्टी फाइव मार्क्स होते हैं साइंस के। ऑल राइट, ओके, तो बच्चों शुरू करते हैं। फिजिकल एंड केमिकल चेंजेस से क्वेश्चन हो सकता है आए, रिवर्सिबल इरिवर्सिबल से हो सकता है क्वेश्चन आए, periodic changes, non periodic changes, desirable changes, non desirable changes से क्वेश्चन आए। ओके, तो चेंजेस अराउंड अस वाले टॉपिक को कुछ क्वेश्चंस के साथ डिस्कस करते हैं। तो सबसे पहला क्वेश्चन है, a list of reversible and irreversible processes was given to sixth grade students. Okay, तो सिक्स्थ क्लास के बच्चों को एक लिस्ट पकड़ाई है जिसमें रिवर्सिबल और इरिवर्सिबल प्रोसेसेस थे। टीचर ने उन्हें सेपरेट आउट करने को बोला रिवर्सिबल प्रोसेसेस। टीचर ने बोला कि रिवर्सिबल प्रोसेसेस इनमें से सेपरेट आउट कर दो। तो हमें वो लिस्ट में बताना है कि रिवर्सिबल प्रोसेसेस कौन-कौन से हैं। ठीक है, तो सबसे पहला है ग्रोथ ऑफ प्लांट। अच्छा, एक प्लांट अगर ग्रो कर रहा है तो क्या उसको वापस से छोटू प्लांट जहाँ से वो आया था उसमें कन्वर्ट किया जा सकता है? नहीं किया जा सकता, है ना। तो ग्रोथ ऑफ प्लांट जो है वो एक रिवर्सिबल चेंज नहीं है, वो एक इरिवर्सिबल चेंज है, तो ये तो नहीं होगा। फिर स्ट्रेचिंग ऑफ रबर बैंड, अगर हमारे पास एक रबर बैंड है और अगर हम उसे स्ट्रेच कर रहे हैं, ओके, हम उसको वापस उसकी ओरिजिनल पोजीशन पे ला सकते हैं। तो स्ट्रेचिंग ऑफ रबर बैंड क्या है? स्ट्रेचिंग ऑफ रबर बैंड एक रिवर्सिबल चेंज है। फिर है बर्निंग ऑफ पेपर, अगर हमारे पास कोई एक पेपर है और अगर हमने उसे बर्न कर दिया तो बर्न करने के बाद होगा क्या, हम क्या उस ओरिजिनल पेपर को वापस ला सकते हैं? नहीं ला सकते। तो बर्निंग ऑफ पेपर भी क्या है, एक इरिवर्सिबल चेंज है, तो ये भी रिवर्सिबल नहीं है। फिर चेंजिंग मिल्क टू कर्ड, अगर मिल्क से कर्ड बन जाती है तो क्या हम कर्ड से वापस से मिल्क बना सकते हैं? हम नहीं बना सकते, राइट। तो ये क्या हो जाएगा, ये एक इरिवर्सिबल चेंज हो जाएगा। फिर है dissolving of salt in water, अगर हमने नमक को पानी में घोल दिया तो क्या हम उस पानी, वो जो सॉल्ट सॉल्यूशन बना, क्या हम उससे वाटर और सॉल्ट अलग अलग कर सकते हैं? क्या हम कर सकते हैं वाटर और सॉल्ट अलग? हम कर सकते हैं, डेफिनेटली कर सकते हैं, है ना। इवेपोरेशन अगर हम कर दें तो हमारे पास सॉल्ट रह जाएगा, वाटर इवेपोरेट हो जाएगा, तो हम सॉल्ट को अलग कर सकते हैं। तो ये एक रिवर्सिबल चेंज है। फिर वेदरिंग ऑफ रॉक्स, अगर हमारे पास रॉक्स है, अगर वो वेदर हो जाते हैं तो क्या वो रिवर्सिबल है या इरिवर्सिबल है? भाई वो इरिवर्सिबल है, तो ये भी यहाँ काउंट नहीं होगा। फिर तो यहाँ पे आंसर क्या होना चाहिए हमारा? तो हमारा आंसर होना चाहिए सेकंड एंड फिफ्थ, जो कि हमें सी ऑप्शन में दिया हुआ है। तो स्ट्रेचिंग ऑफ रबर बैंड और dissolving of salt in water, ये क्या है? रिवर्सिबल प्रोसेसेस हैं। ऑल राइट, बाकी इरिवर्सिबल हैं, तो सी ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। क्लियर है? चलें आगे। चलो सेकंड क्वेश्चन है कि when air is blown into the balloon, हमारे पास एक बलून है और उसके अंदर हमने एयर को ब्लो कर दिया, तो इसमें कौन सा केस अराइज होगा? ठीक है, तो यहाँ पे सबसे पहला दिया हुआ है कि सिर्फ बलून का साइज चेंज होगा, फिर सिर्फ बलून की शेप चेंज होगी, फिर दिया है कि both size and shape changes, और फिर दिया है कि सिर्फ साइज चेंज होगा लेकिन शेप अनअफेक्टेड रहेगी। अच्छा मुझे एक बात बताओ, जब बलून फूला हुआ नहीं होता तो वो इस तरीके से होता है, है ना? जब इसमें एयर ब्लो कर दी तो एयर ब्लो करने के बाद बलून इस तरीके से दिखता है, है ना? ऑल राइट, यहाँ पे आप थ्रेड बांध देते हो, है ना, बलून इस तरीके से दिखता है। अच्छा मुझे एक बात बताओ, क्या साइज में चेंज आया? बिल्कुल आया। क्या शेप में चेंज आया? बिल्कुल आया। तो साइज और शेप दोनों ही चेंज हो जाएगी। तो यहाँ पे हमें दिया हुआ है कि सिर्फ फर्स्ट करेक्ट होगा, नहीं। फर्स्ट और फोर्थ करेक्ट होंगे, नहीं। सिर्फ थर्ड करेक्ट होगा, बिल्कुल। तो यहाँ पे थर्ड करेक्ट होगा क्योंकि थर्ड में दिया हुआ है कि both size and shape change हो जाएंगे, ठीक है। और फिर हमें दिया है ओनली फोर्थ, तो ये भी नहीं होगा। तो हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी कि both size and shape change हो जाएंगे। क्लियर है? चलो आगे बढ़ते हैं। तो chemical changes results in change in, तो केमिकल चेंजेस से क्या क्या चेंज आते हैं हमसे ये पूछा है। तो सबसे पहला है एनर्जी, फिर है कलर, फिर है टेम्परेचर। तो अगर मैं केमिकल चेंजेस की बात करूं तो केमिकल चेंजेस के कुछ एग्जाम्पल डिस्कस करते हैं। जैसे अगर हमारे पास पेपर है, हमने पेपर को बर्न करा, ओके, हमने पेपर को बर्न किया, ऑल राइट। अगर हमारे पास कोल है, हमने कोल को बर्न किया। अगर हमारे पास कैंडल है, हमने कैंडल को बर्न किया। तो ये कुछ एग्जाम्पल्स हैं केमिकल चेंजेस के। क्या इसमें एनर्जी में चेंज आ रहा है? बिल्कुल आ रहा है, है ना। किसी में हीट रिलीज हो रही है, किसी में हीट रिलीज नहीं हो रही है। क्या यहाँ पे कलर में चेंज आ रहा है? बिल्कुल आ रहा है। तो कलर, जैसे पेपर की अगर मैं बात करूँ तो पेपर को अगर आप बर्न नहीं करोगे तो पहले वो वाइट कलर का रहता है, बर्न करने के बाद वो काला हो जाता है, तो कलर में चेंज आ गया। फिर टेम्परेचर, अगर एनर्जी में चेंज आ रहा है टेम्परेचर में भी चेंज आ रहा है, है ना, तो टेम्परेचर में भी चेंज आएगा। कैसे आएगा भाई? अगर आपके पास कोयला है, वो ऐसे ही रखा हुआ है, आपने उसे हीट किया तो वो एकदम गर्म हो जाएगा, मतलब टेम्परेचर में चेंज आ गया। तो क्या होगा यहाँ पे? एनर्जी में भी चेंज आएगा, कलर में भी चेंज आएगा और टेम्परेचर में भी चेंज आएगा। तो हमारा सी ऑप्शन जो है that is one two and three, वो करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्लियर है? चलो अगले क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। फिर है rolling of chapati and baking of chapati are the changes that. Okay, तो यहाँ पे हमारे पास चपाती है, अगर अगर हमने चपाती को रोल किया, ओके, तो हमारे पास पहले ये क्या था? बैटर था, ओके, आटा बनाया हुआ था, इसको हमने रोल किया इस तरीके से, ओके, फिर हमने उसको बेलना स्टार्ट किया तो उसको ऐसे रोल कर रहे थे। क्या ये रोल्ड चपाती को आप वापस से जैसा ये शुरू में था वैसे कर सकते हो? बिल्कुल कर सकते हो। तो रोलिंग ऑफ चपाती तो आपकी रिवर्सिबल हो गई, लेकिन अगर हमने चपाती को बेक कर दिया, अब हमने जो रोल करी थी चपाती उसे तवे पे डाल दी और उसे पका दी, क्या वो पकी हुई चपाती से आप वापस से ओरिजिनल जो आपके पास जो गोला था आटे का आप वापस उससे कर सकते हो? नहीं कर सकते। तो ये एक इरिवर्सिबल चेंज हो गया। मतलब रोलिंग ऑफ चपाती तो क्या है, एक रिवर्सिबल चेंज, लेकिन बेकिंग ऑफ चपाती क्या है, इरिवर्सिबल चेंज। और मैं फिर बता दूं कि रिवर्सिबल चेंज वो होते हैं जिन्हें हम रिवर्स कर सकते हैं, ओके, और इरिवर्सिबल चेंजेस वो होते हैं जिन्हें हम रिवर्स नहीं कर सकते। क्लियर है? तो यहाँ पे rolling of chapati can be reversed but baking of chapati can not be reverse respectively. C option देखो दिख रहा है, सी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो सी ऑप्शन क्या है यहाँ पे, करेक्ट। ऑल राइट, ओके। अच्छा चलो मैं आपको कुछ एग्जाम्पल देती हूँ, फिर हम डिस्कस करते हैं कि क्या ये रिवर्सिबल होगा, क्या ये इरिवर्सिबल होगा। सबसे पहला melting of an ice cream. पहले मैं आपको कुछ चेंजेस दे देती हूँ, फिर आप मुझे बताना कि रिवर्सिबल है या इरिवर्सिबल है। तो पहला है melting of an ice cream, दूसरा है मेल्टिंग ऑफ आइस, तीसरा है बर्निंग ऑफ पेपर, फोर्थ है बेकिंग कुकीज, फिफ्थ है milk turning into curd, sixth है रोलिंग डो, ठीक है, कोई भी आपके पास डो है आप उसे रोल कर रहे हो। सेवेंथ है आपके पास बर्निंग, जिसमें आपको वैक्स कंसिडर करना है, ठीक है, बर्निंग वैक्स। ओके, तो यहाँ पे आपको मैंने सेवन चेंजेस दिए हैं। आप मेरे को बताओ कि क्या ये रिवर्सिबल है, क्या ये इरिवर्सिबल है। तो रिवर्सिबल के आगे आप आर लिख दो, इरिवर्सिबल के आगे आई लिख दो, ठीक है। मैं आपको दो मिनट का टाइम दे रही हूँ, आप ये करो, फिर हम डिस्कस करते हैं। चलो शुरू करें। तो यहाँ पे सबसे पहले है melting of an ice cream. हमारे पास आइसक्रीम है और हमने उसको मेल्ट कर दिया। ओके, तो आइसक्रीम को आपने बाहर निकाल के रखा, वो मेल्ट हो गई, आप उसे वापस फ्रीजर में रख दो, वो जम जाएगी, है ना। तो ये रिवर्सिबल चेंज हो गया। फिर अगर हम आइस की बात कर रहे हैं तो आपने आइस बर्फ ली, बाहर निकाल के रख दी, वो मेल्ट हो गई, वापस से फ्रीजर में रख दो, वो वापस जम जाएगी, रिवर्सिबल हो गया। फिर पेपर की अगर बात करूं तो सपोज देखो फॉर एग्जांपल मेरे हाथ में पेपर है, अगर मैंने इस पेपर को बर्न कर दिया तो क्या ये पेपर बचेगा? मेरे हाथ में पेपर नहीं बचेगा, है ना। तो बर्निंग ऑफ पेपर एक इरिवर्सिबल चेंज है, हम इसे वापस नहीं लेके जा सकते। ओके, फिर बेकिंग कुकीज, कुकीज आटे की बननी है, है ना, आपने उसे बेक कर दिया, तो जब बेक कर दिया कुकीज को, क्या आप उन्हें वापस आटे में बना सकते हो? नहीं बना सकते, इरिवर्सिबल चेंज हो गया। फिर मिल्क इनटू कर्ड, हमारे पास मिल्क था, हमने उसकी दही जमा दी, तो जब मिल्क को हमने कर्ड में कन्वर्ट कर दिया, क्या हम इसको कर्ड को वापस से मिल्क में कन्वर्ट कर सकते हैं? नहीं। तो ये क्या हो गया, एक इरिवर्सिबल चेंज हो गया। फिर रोलिंग डो, हमारे पास आटा है, हम उसे रोल कर रहे हैं, तो क्या ये रिवर्सिबल है या इरिवर्सिबल है? भाई ये क्लियरली रिवर्सिबल है। ओके, और फिर है कि वैक्स थी, आपने उसको जलाया। ओके, वैक्स को आपने जलाया। ओके, तो यहाँ पे मैं कैंडल की अगर बात करूं बच्चों, तो देखो यहाँ पे दो केसेस होते हैं। देखो ये कैंडल है हमारे पास, अगर हमने बर्न किया इसको, ओके, अगर हमने इसको जलाया, आप बुझा भी तो सकते हो, अगर आप बुझा दोगे तो आप ओरिजिनल चले गए, वापस से वही सिचुएशन पे आ गए, तो ये एक रिवर्सिबल चेंज है। ठीक है, तो ये कुछ एग्जाम्पल्स हैं जिससे आप आइडेंटिफाई कर सकते हो भाई रिवर्सिबल चेंजेस क्या हैं और इरिवर्सिबल चेंजेस क्या है। ठीक है, चलो अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट है study the following Venn diagram. तो बच्चों वेन डायग्राम की अगर बात करें, वेन डायग्राम का पता कैसे चलता है, कैसे इसको स्टडी किया जाता है। जैसे फॉर एग्जाम्पल मेरे पास एक सर्कल है जिसमें मैं कह रही हूँ कि मेरे पास टॉफीज हैं। ओके, मेरे पास एक और सर्कल है, मैं उसमें कह रही हूँ कि मेरे पास इसमें मिल्क टॉफीज हैं। ओके, तो ये जो बीच में ओवरलैप हुआ है ना, इसका ये मतलब है कि मेरे पास मिल्क टॉफीज हैं। ओके, मतलब कि मेरे पास फर्स्ट सर्कल में टॉफीज थी, सेकंड सेकंड में मेरे पास मिल्क था, है ना। फर्स्ट सर्कल में मेरे पास टॉफीज थी, सेकंड सर्कल में मेरे पास मिल्क था, और ये जो ओवरलैप हुआ इन सर्कल्स का, इसमें बीच में क्या है, मिल्क की टॉफीज है, ये मतलब हुआ। अब यहाँ पे देखो फर्स्ट सर्कल में दिया हुआ है अनडिजायरेबल, मतलब कुछ चीज अनडिजायरेबल है और यहाँ पे कुछ चीज ऐसी है जो इरिवर्सिबल है। तो ये पी क्या है, ये पी वो चीज है जो कि अनडिजायरेबल भी है और इरिवर्सिबल भी है। तो रिवर्सिबल इरिवर्सिबल तो आपको समझ में आ गया। अनडिजायरेबल की बात करें तो देखो डिजायरेबल पहले समझते हैं। डिजायरेबल मतलब जो हम डिजायर करते हैं, जो हम जो हम कहते हैं कि ये सही है। अनडिजायरेबल मतलब जो हम डिजायर ही नहीं करते, मतलब जो चीज़ सही नहीं है, है ना। अब हमें ये देखना है कि कोई चीज़ ऐसी है जो इरिवर्सिबल है, मतलब आप वापस भी नहीं कर सकते और हम चाहते भी नहीं है ऐसा हो। तो सबसे पहले देखते हैं बर्निंग ऑफ कुकिंग गैस। देखो बर्निंग ऑफ कुकिंग गैस वैसे तो इरिवर्सिबल है, लेकिन ये डिजायरेबल है, क्योंकि जब भी, भी गैस बर्न होती है तो वो फूड प्रिपरेशन में हेल्प करती है, जो कि एक डिजायरेबल चेंज है, तो ये गलत हो गया। Coming of summer, coming of summer reversible है, है ना, आती है एक चेंजेस के साथ, एक साथ आती है, इसे हम एक्चुअली पीरियोडिक चेंजेस की कैटेगरी में रखते हैं। ओके, और ये डिजायरेबल है, अनडिजायरेबल नहीं है। फिर है mixing of sugar and milk. तो अगर शुगर और मिल्क को आपने मिक्स कर दिया, ये है तो इरिवर्सिबल, लेकिन ये भी डिजायरेबल है, है ना। दूध पीते हो तो उसमें चीनी डाल के पीते हो, तो ये भी हमारा नहीं होगा। फिर है अर्थक्वेक। तो देखो अर्थक्वेक एक इरिवर्सिबल चेंज है, आप इसे रिवर्स नहीं कर सकते और बिल्कुल ये अनडिजायरेबल है, हम थोड़ी चाहते हैं कि अर्थक्वेक आए, है ना, उससे बहुत नुकसान होता है। तो हमारा आंसर जो है वो हो जाएगा option D, that is an earthquake. ठीक है, ऑल राइट, ओके। अच्छा चलो वेन डायग्राम से रिलेटेड एक क्वेश्चन करते हैं यहाँ पे और एक्स्ट्रा में। जैसे यहाँ पे मेरे पास तीन सर्कल हैं, ठीक है, तीन सर्कल हैं, ओके। ये एक ऐसे ही हम लोग जनरल क्वेश्चन कर रहे हैं। यहाँ पे मेरे पास हैं चॉकलेट्स, ओके, यहाँ पे मेरे पास है कॉफ़ी और यहाँ पे मेरे पास है मिल्क। मेरे को बताना है कि ये जो सर्कल है इसमें क्या होगा। ठीक है, मैं आपको ऑप्शंस देती हूँ। इसमें मेरे पास क्या मिल्क चॉकलेट होगी, इसमें क्या मेरे पास कॉफ़ी चॉकलेट होगी, इसमें क्या मेरे पास कॉफ़ी एंड मिल्क चॉकलेट होगी, या मैं कहूँ कि मेरे को नहीं समझ आया, मेरे को नहीं पता, हमें पता नहीं है ना, तो हमें पता नहीं, ये लिखा है मैंने, मुझे बताओ क्या होगा। तो देखो यहाँ पे तीन वेन डायग्राम है और ये जो सर्कल हमने हाईलाइट किया है ये तीनों का मिक्सचर है, मतलब चॉकलेट का भी, कॉफ़ी का भी और मिल्क का भी। तो मतलब यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर हमारे पास आएगी कॉफ़ी एंड मिल्क की चॉकलेट। ऑलराइट, तो हमारा करेक्ट आंसर होना चाहिए यहाँ पे सी। एक जनरल आपसे मैं बातचीत करूँ ताकि आपको वेन डायग्राम का मतलब समझ में आए कि वेन डायग्राम के क्वेश्चन कैसे करने हैं, ओलंपियाड में आ जाते हैं ये कभी-कभी, है ना, तो इस तरीके से आप सॉल्व करना। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। कंसिडर द फॉलोइंग फिनोमिना। तो यहाँ पे हमें कुछ फिनोमिना दिए हुए हैं, boiling of water, melting ice, freezing of water. ठीक है, चलो पहले तो बॉइलिंग, मेल्टिंग और फ्रीजिंग का मतलब समझते हैं। हमारे पास है आइस, हमारे पास है वाटर और हमारे पास है स्टीम, या हम कहें वेपर। ऑल राइट, ठीक है, तो देखो होता क्या है, जब आइस का वाटर में कन्वर्जन होता है तो इस प्रोसेस को हम बोलते हैं मेल्टिंग। क्या बोलते हैं हम? मेल्टिंग। ओके, जब वाटर को बॉईल करते हैं और वो वेपर में कन्वर्ट हो जाता है, ठीक है, तो यहाँ पे वाटर को बॉईल करते हैं पहले और ये जब वेपर में फॉर्मेशन हो जाती है तो इस प्रोसेस को हम बोलते हैं बच्चों इवेपोरेशन। क्या बोलते हैं? इवेपोरेशन। ठीक है, जब ये वाटर आइस में कन्वर्ट होता है इस प्रोसेस को बोलते हैं हम फ्रीजिंग, है ना। और जब ये स्टीम वाटर में कन्वर्ट होती है, वेपर वाटर में कन्वर्ट होता है, इस प्रोसेस को हम बोलते हैं कंडेंसेशन। तो ये टर्म्स का हमारा जानना बहुत ज़रूरी है। तो मेल्टिंग में क्या हो रहा है, आइस वाटर में कन्वर्ट हो रहा है।
इवेपोरेशन में क्या हो रहा है, वाटर से वेपर का फॉर्मेशन हो रहा है। कंडेंसेशन में क्या हो रहा है, वेपर से वाटर का फॉर्मेशन हो रहा है। और फ्रीजिंग में क्या हो रहा है, वाटर से आइस का फॉर्मेशन हो रहा है। ठीक है, तो हमसे पूछा है कि इनमें से कौन सा ऐसा प्रोसेस है जिसमें एनर्जी निकल रही है। ओके, तो यहाँ पे जो प्रोसेस है मेल्टिंग, इवेपोरेशन, कंडेंसेशन, फ्रीजिंग, तो मैं आपको बता दूं बच्चों, जो फ्रीजिंग प्रोसेस है इसमें एनर्जी निकलती है, फ्रीजिंग से एनर्जी निकलती है। ठीक है, और जब भी किसी प्रोसेस में एनर्जी निकलती है उस प्रोसेस को हम बोलते हैं एक्सोथर्मिक। एनर्जी का निकलना मतलब एक्सोथर्मिक। तो जब फ्रीजिंग होती है तो एनर्जी निकलती है, एक्सोथर्मिक रिएक्शन होता है। तो हमारा आंसर होना चाहिए जिसमें हमें दिया हुआ है थर्ड। ऑप्शंस देखते हैं। सबसे पहले हमें दिया हुआ है फर्स्ट एंड सेकंड। तो boiling of water, melting of ice में एवोल्यूशन एनर्जी का नहीं होगा। सेकंड एंड थर्ड, तो थर्ड में तो होता है लेकिन सेकंड में नहीं होता। फिर दिया है फर्स्ट एंड थर्ड, तो थर्ड में तो होता है पर फर्स्ट में नहीं होता। और फिर होगा ओनली थर्ड, तो डी ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, आपको कंसेप्ट समझ में आया यहाँ पे क्या हो रहा है, इसे समझना जरूरी है। ओके, अगले क्वेश्चन पे बढ़े। चलो, consider the following phenomena. Okay, what type of changes are taking place in the above figure. तो हमें यहाँ पे कुछ प्रोसेस कंसिडर करने हैं। देखो, सबसे पहली फोटो में क्या है, रिवर का वाटर है जिससे क्लाउड का फॉर्मेशन हो रहा है। तो अभी मैं आपको एक चीज समझा देती हूँ। सबसे पहले तो देखो होता क्या है, हमारे पास है वाटर। वाटर जब इवेपोरेट होता है, ओके, तो ये फॉर्म करता है वेपर्स। क्या फॉर्म करता है, वेपर। ठीक है, ये वेपर क्या होते हैं, ऊपर ऊपर जैसे ही हम एटमॉस्फेयर में जाते जाते हैं वैसे वैसे ठंडक बढ़ती जाती है। तो ये वेपर जो हैं ये कंडेंस होते हैं किसमें, क्लाउड्स के फॉर्म में। ओके, और ये क्लाउड्स जब भारी हो जाते हैं तो ये वाटर वापस पहुंचा देते हैं, मतलब प्रेसिपिटेशन होता है, बारिश होती है। ठीक है, ये प्रोसेस होता है जिसे बोलते हैं वाटर साइकिल। ओके, तो यहाँ पे देखो सबसे पहला वाटर से क्लाउड बना, क्लाउड से वाटर। तो क्या यहाँ पर फिजिकल चेंज इन्वॉल्व है? बिल्कुल है ना, यहाँ पे कोई केमिकल प्रॉपर्टीज में चेंज थोड़ी आया है, यहाँ पर तो फिजिकल स्टेट्स में चेंज आया है सिर्फ। तो ये जो पहला प्रोसेस है ये हमारा है फिजिकल चेंज।
ओके, सेकंड की अगर मैं बात करूं, सेकंड में क्या हो रहा है, पहले हमारे पास स्प्रिंग है, स्प्रिंग स्ट्रेच हुई, वापस से अपनी पोजीशन पे चली गई, मतलब ये एक रिवर्सिबल चेंज हो गया कि नहीं हो गया? भाई हमारे पास स्प्रिंग थी, स्प्रिंग को स्ट्रेच किया, छोड़ा, वो वापस से अपनी पोजीशन पे चली गई, तो स्प्रिंग रिवर्स हो गई। तो ये प्रोसेस एक रिवर्सिबल चेंज हुआ कि नहीं हुआ, है ना। तो हमारा फर्स्ट प्रोसेस है फिजिकल, सेकंड प्रोसेस है रिवर्सिबल, और बी ऑप्शन में हमें ये दिख रहा है, बी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो समझ में आया रिवर्सिबल इरिवर्सिबल को कैसे अप्लाई किया, फिजिकल चेंज को कैसे अप्लाई किया, ये चीज़ क्लियर हुई। चलो अगले क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। Consider the following phenomena, blinking of traffic light, swinging of pendulum of clock, ro-, rotation of blades of fan, rising of sun. हमें बताना है कि ट्रू स्टेटमेंट इनके लिए क्या है। सबसे पहला है कि ट्रैफिक लाइट ब्लिंक, ब्लिंक हो रही है। अच्छा मुझे एक बात बताओ, ये ट्रैफिक सिग्नल होता है, ठीक है, तो रेड येलो ग्रीन है ना, पहले रेड फिर येलो होती है, फिर ग्रीन होती है, फिर वापस से रेड होती है, येलो होती है, ग्रीन होती है, फिर वापस से ये प्रोसेस होता है। तो मतलब ये रिपीट होता रहता है हर इंटरवल पे, एक टाइम इंटरवल से प्रोसेस रिपीट होता है। तो क्या मैं इसको पीरियोडिक चेंज बोल सकती हूँ? बिल्कुल बोल सकती हूँ, है ना। वो प्रोसेस जो एक टाइम से रिपीट होते हैं उन्हें हम पीरियोडिक चेंज बोलते हैं। फिर swinging of pendulum of clock, अच्छा क्लॉक होती है, अगर क्लॉक के नीचे आपने देखा है पेंडुलम लगा हुआ होता है, ये पेंडुलम स्विंग होता है, तो ये एक फिक्स्ड इंटरवल से स्विंग होता है, पहले यहाँ जाएगा, फिर यहाँ जाएगा, फिर यहाँ जाएगा, फिर यहाँ जाएगा, तो ये भी आपका एक पीरियोडिक चेंज हो गया कि नहीं हो गया। Rotation of blades of fan, भाई हमारे पास फैन है, उसकी ब्लेड्स जो है वो रोटेट हो रही हैं, तो एक फिक्स टाइम से रोटेट होंगी। अगर एक टाइम पे यहाँ है, फिर यहाँ जाएगी, फिर यहाँ जाएगी, फिर वापस से आएगी, तो इस तरीके से पूरा रोटेशन होता रहेगा, होगा रोटेशन, है ना। तो ये भी हमारा क्या हो गया, ये भी हमारा पीरियोडिक चेंज हो गया। फिर है rising of sun, okay, sunrise होता है, सनराइज होता है, डूबता है, फिर राइज होता है, फिर डूबता है, तो ये भी एक पीरियोडिक चेंज हो गया, एक फिक्स्ड इंटरवल ऑफ टाइम से ये चेंजेस हो रहे हैं। तो क्या ये सारे के सारे चेंजेस पीरियोडिक चेंज हैं? बिल्कुल हैं। तो ये सारे क्या हैं? All are periodic changes, that is option C. समझ में आया? ओके, चलो आगे देखते हैं। स्टडी द वेन डायग्राम। चलो वेन डायग्राम आ गया भाई फिर से। तो वेन डायग्राम का क्वेश्चन है, ए और बी हमसे पूछा है। ओके, तो सबसे पहले यहाँ पे ए की बात करें तो ए क्या है, उसमें स्टेट चेंज हो रहा है और वो रिवर्सिबल है। ठीक है, अगर हम यहाँ पे बच्चों ऑप्शंस देखें, breaking of wood sticks, breaking of brick, breaking of brick, तो ये इसमें चेंज ऑफ स्टेट नहीं हो रहा। लेकिन अगर हम फ्रीजिंग ऑफ वाटर की बात करें, मतलब वाटर था वो फ्रीज हो गया, मतलब स्टेट चेंज हो गई, लिक्विड वाटर से आइस फॉर्म हो रही है, मतलब लिक्विड से सॉलिड में कन्वर्जन हो रहा है, स्टेट का चेंज हो रहा है, तो हमारा ये कंसिडर होगा। फिर हमें दिया हुआ है कि एक फिजिकल चेंज है जो कि इरिवर्सिबल है। अच्छा, अगर मेरे पास ब्रिक है, ब्रिक को मैंने तोड़ा तो उसके चार टुकड़े हो गए, तो वो एक फिजिकल चेंज है, है ना। ब्रिक से ब्रिक ही आई, छोटी ब्रिक्स आई, लेकिन क्या हम इन्हें रिवर्स कर सकते हैं? नहीं, तो ये एक इरिवर्सिबल चेंज है। तो आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा हमारा option D, that is freezing of water A है, ब्रेकिंग ऑफ ब्रिक बी है। समझ में आया? ठीक है, चलो लास्ट क्वेश्चन देखते हैं बच्चों। Formation of curd from milk is a, तो भाई formation of milk, formation of curd from milk, तो मिल्क से कर्ड बन रही है, क्या ये एक टेम्पररी चेंज है? नहीं। क्या ये इरिवर्सिबल चेंज है? बिल्कुल, हम इसे रिवर्स थोड़ी कर सकते हैं। ठीक है, क्या ये केमिकल चेंज है? हाँ, तो केमिकल चेंज है क्योंकि केमिकल प्रॉपर्टीज में चेंज आ गया, पहले मिल्क था अब कर्ड हो गया। क्या ये एक्सोथर्मिक चेंज है? नहीं, तो इसमें हीट रिलीज नहीं होती, तो हमें वो ऑप्शन चूज करना है जिसमें सेकंड और थर्ड हो जाएगा, है ना। तो सेकंड और थर्ड बी ऑप्शन में दिया हुआ है, तो बी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। समझ में आई? क्लियर है? ओके। सो बच्चों ये तो थे कुछ चेंजेस अराउंड अस के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। हमने कुछ कुछ कॉन्सेप्ट्स भी समझे, वेन डायग्राम को स्टडी किया। तो आई होप आप सभी को आज की क्लास में मज़ा आया। ऐसे ही पढ़ते रहिए। Thank you and good bye.